साथियों नमस्कार, मैं Pratik Chaudhary advocate Chaudhari legal associate से आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके सामने लेकर के आ रहे हैं, जिसका विषय ऐसा है कि आप लोग अगर सुनेंगे तो आपको बड़ी खुशी होगी और साथ ही आपको निराशा होगी कि ऐसे महापुरुष के बारे में भी भारत की सरकार अनभिज्ञ है, भारत की सरकार के पास जानकारी नहीं है। आज हम बात कर रहे हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, एक ऐसी महान शख्सियत जिन्होंने भारत के संविधान की रचना की, संविधान के शिल्पकार डॉक्टर br Ambedkar साहब। भारत के इतिहास में जब भी कानून की बात होगी या भारत के भविष्य में जब भी कानून की बात होगी तो डॉक्टर br Ambedkar साहब के नाम के सिवाय बात नहीं हो पाएगी। डॉक्टर br Ambedkar का नाम जो है वो अमर है। जब भी संविधान की, मूल अधिकारों की या कानून की बात होगी तभी डॉक्टर br Ambedkar को याद किया जाएगा। लेकिन उनसे जुड़ी जानकारी भारत सरकार ने उनसे जुड़ी जानकारियों को एकत्रित करने के लिए <coughs> डॉक्टर br Ambedkar foundation Delhi में बना रखा है। उनसे जुड़ी कुछ जानकारियां आज मैं सार्वजनिक करूंगा। सबसे बड़ी बात, उनकी मौत की जो गुत्थी है उसके बारे में बात करेंगे कि आखिर उनकी मौत कैसे हुई। तो बने रहिए वीडियो में, आज का वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर दूं कि जिन लोगों ने अब तक वीडियो को subscribe नहीं किया है चैनल को, वे लोग जल्दी से चैनल को subscribe कर लें। नए और पुराने दोनों व्यूअर्स से कह रहा हूं कि आप लोगों ने subscribe नहीं किया है, subscribe कर लें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और वीडियो को शेयर करने से क्या होता है कि हमारा जो मकसद है गरीब आदमी तक अपनी कानूनी बात को पहुंचाना, मदद को पहुंचाना, तो वहाँ तक पहुंच पाती है आप लोगों के शेयर्स की वजह से। तो आप लोग प्लीज़ इसको शेयर भी करें। और कई बार मुझे कई लोगों के कटाक्ष भी सुनने पड़ते हैं। मुझे कई लोग, कई हमारे साथी कहते हैं कि वकालत का प्रोफेशन जो है वो फ्री में एडवाइस देने के लिए नहीं है और मैं ऐसा ना करूं, बिना पैसे के एडवाइस ना दूं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि एलएलबी के प्रथम वर्ष में ही एक सब्जेक्ट होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन और लॉयरिंग का, जिसका प्रैक्टिकल भी होता है। वहाँ आपको सिखाया जाता है कि पब्लिक इंटरेस्ट लॉयरिंग क्या है। प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक अधिवक्ता को गरीबों के लिए, गरीबों के हित में free of cost public interest lawyering करनी चाहिए। वहीं जब कोई सामने वाली जो पार्टी है अगर देने में सक्षम है तो उसके लिए पब्लिक इंटरेस्ट लॉयरिंग नहीं, उसके लिए प्रोफेशनल तरीके से फीस लेकर के वकालत करनी चाहिए। ये वकालत का धर्म कहता है। कुछ लोग गरीब हो या अमीर सबसे पैसा लेना चाहते हैं, लेकिन मैं, मेरा साफ मकसद है अगर जो देने की स्थिति में है उससे लो, और जो देने की स्थिति में नहीं है तो पब्लिक इंटरेस्ट लॉयरिंग के तहत उस पर काम करो। तो आइए ज़्यादा देर ना करते हुए सॉरी, तबीयत ठीक हो गई लेकिन खांसी पूरी तरह से गई नहीं अभी तक। तो ज़्यादा देर ना करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। हमने जो है भारत सरकार से पूछा कि डॉक्टर br Ambedkar की मृत्यु के बारे में समाज में इतनी भ्रांतियां हैं, कोई कहता है कि उनकी हत्या कर दी गई पार्लियामेंट के अंदर, कोई कहता है कि वो जो हैं अपने घर पर थे और बीमारी के दौरान उनकी मौत हुई, कोई कहता है कि अपनी पत्नी के साथ वो कहीं बाहर घूमने गए थे तब उनकी मृत्यु हुई। तो दिमाग में जिज्ञासा हुई कि आखिर इतनी बड़ी शख्सियत जो आज़ाद भारत के संविधान के शिल्पकार हैं डॉक्टर br Ambedkar, इतनी बड़ी शख्सियत के बारे में, उनकी मृत्यु के बारे में आखिर इतनी भ्रांतियां क्यों, सच क्या है? सच जानने के लिए हमने rti का इस्तेमाल किया और जब हमने rti का इस्तेमाल किया तो बेहद चौंकाने वाली चीज़ें आई। <coughs> फिलहाल मैं आपको दिखा दूं, डॉक्टर br Ambedkar foundation का एक पत्र है। इस पत्र में साफ लिखा है, मैंने हेडलाइन इसको बना रखा है। इस पत्र में साफ लिखा है कि डॉक्टर br Ambedkar foundation के पास सूचनाएं नहीं है, इस बारे में कोई भी सूचना नहीं है कि डॉक्टर br Ambedkar की मृत्यु कैसे हुई। भारत सरकार के गृह मंत्रालय का लेटर है जो rti के जवाब में मिला। इन्होंने भी स्पष्ट लिखा है कि डॉक्टर br Ambedkar foundation और भारत सरकार किसी के पास भी इस विषय में कोई जानकारी नहीं कि डॉक्टर साहब, मैं आप लोगों को तरीके से एक बार दिखा दूं। देखिए, डॉक्टर br Ambedkar foundation, सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय, भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इनका पत्रांक नंबर है। ये देखिए क्या कहते हैं, अपने पत्र दिनांक इतने का संदर्भ ग्रहण करें, भारत सरकार के गृह मंत्रालय से संबंधित है। डॉक्टर br Ambedkar प्रतिष्ठान के पास इस बात की कोई जानकारी नहीं है। ठीक है, जबकि मैंने पूछा ये था कि डॉक्टर br Ambedkar की जो मृत्यु है आखिर वो कब हुई, कैसे हुई, उसकी वजह क्या थी। ये rti का पत्र है, आप लोग देख सकते हैं। rti questions जो है वो ये है, मृत्यु किस तारीख को किस जगह पर हुई, डॉक्टर अंबेडकर की जो मृत्यु है वास्तविक है, बीमारी से हुई है, उनकी हत्या हुई है या उनकी मृत्यु किसी के द्वारा किसी हमले में हुई है, ये सारी डिटेल्स इनसे मांगे गए थे। तो इन्होंने ये कहते हुए अपनी बात से पल्ला झाड़ लिया है। तो, तो ये वो सच्चाई है जो भारत सरकार को शर्मसार करती है। भारत सरकार को पूरे देश से इस बात पर माफ़ी मांगनी चाहिए और उन्हें सार्वजनिक करना चाहिए कि आखिर इतने बड़े समाज सुधारक की मृत्यु कैसे हुई। मेरा तो ये कहना है कि अब इतनी बड़ी शख्सियत की मृत्यु के बारे में भारत सरकार, जिन्होंने कि अलग से एक डॉक्टर अंबेडकर फाउंडेशन भी बना रखा है, जिसमें काफ़ी लोग काम करते हैं और उनकी सैलरी भत्ते आदि पर का, काफ़ी रुपया खर्च किया जाता है भत्ते आदि चीज़ों पर। <coughs> सॉरी। तो जब इतनी बड़ी शख्सियत जिनका फाउंडेशन है, जिनके लिए लोग काम करते हैं, जिनसे जुड़ी चीज़ों को डॉक्टर अंबेडकर साहब से जुड़ी चीज़ों को इस फाउंडेशन में रखा जाता है, तो जब इन लोगों को इस चीज़ के बारे में जानकारी ही नहीं है, है ना, भारत सरकार को भी जानकारी नहीं है, तो इतनी बड़ी शख्सियत की जानकारी नहीं है, तो एक आम आदमी के हालात इस देश में क्या होंगे आप लोग समझ सकते हैं। तो डॉक्टर br Ambedkar से जुड़ी जानकारी जो मेरे पास थी मैंने आप लोगों को पहुंचा दी है। पत्र मेरे पास बहुत सारे हैं, अभी मैं आपको सारे पत्र नहीं दिखा सकता। बहुत जल्द इस पर एक डिटेल्ड वीडियो, एक बड़ा वीडियो जिसकी, जिसका समय लगभग 25 से 30 मिनट का होगा, जिसमें सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के आपसे बात करेंगे। तो वो बहुत जल्द ऐसा एक वीडियो हम आपके सामने पेश करेंगे। भारत सरकार के विभिन्न विभागों के पत्र लगे हुए हैं, विभिन्न विभागों ने अनभिज्ञता जताई है, उनको नहीं मालूम कि डॉक्टर साहब की मृत्यु आखिर हुई कैसे। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपके कमेंट्स के लिए मैं आपके कमेंट्स को आमंत्रित करता हूँ व्हाट्सएप पे और हमारे YouTube वीडियो में जाकर के आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। बने रहिए Chaudhari Legal Associates पर। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।